गुड इवनिंग। आज का क्लास स्टार्ट करने से पहले आप सभी का मेरा नमस्कार। आज का क्लास है ADEO की, जो कि 24 मई से प्रारंभ हो चुका है। ऑनलाइन क्लासेस हमारे YouTube channel पर कराया जा रहा है ADEO की तैयारी। ADEO का मतलब होता है, फुल फॉर्म होता है सहायक विकास विस्तार अधिकारी। अगर आप इसकी तैयारी करना चाहते हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन की घंटी को, यानी कि बगल में जो नोटिफिकेशन की घंटी रहता है उसको ऑल पर सेट करके रख लीजिएगा। चलिए सिलेबस की बात करता हूँ तो जैसे कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि ADEO का जो सिलेबस है, तो सबसे पहले हम किसकी तैयारी करेंगे, आजीविका मिशन की, आजीविका की। सबसे पहले पाठ्यक्रम होगा आजीविका, यानी कि अर्थव्यवस्था में कृषि की भूमिका। इस प्रश्न पत्र के इस भाग से 30 अंक के कुल 30 बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, भारतीय कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में उनकी भूमिका, यहाँ से 5 अंक 4 अंक इस प्रकार पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखिए 6 या 7 ऑप्शन हैं, उसको डेली क्लासेस कराए जाएंगे, फिर उसके बाद रिवीजन भी होगा। इसके बाद देखते हैं कि इसके अंतर्गत हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, कृषि का मशीनीकरण है ना, यानी कि आपको हम क्लास में पढ़ाएंगे, हरित क्रांति भी पढ़ाएंगे, श्वेत क्रांति भी पढ़ाएंगे, वहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जो आज की क्लास है भारतीय भारत में अर्थव्यवस्था की कृषि की भूमिका, यानी कि भारतीय कृषि की मुख्य विशेषताएं देखेंगे, इसका क्या स्रोत है, कहाँ से उपलब्ध है, इसकी मुख्य विशेषता क्या है, ये सब देखने वाले हैं। यहाँ से आपको क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा। थ्योरी क्लास है, ज्वाइन करते जाइएगा, है ना, थ्योरी क्लास है। और यहाँ से आपको क्वेश्चन भी दिखेगा, किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बना के बताऊंगा। इसके बाद देखिए, आजीविका प्रदान करने की ग्रामोद्योग की भूमिका है, स्व सहायता समूह है, स्व सहायता समूह के प्रकार के गठन की प्रक्रिया है, आजीविका हेतु प्रयोजना प्रबंध है, सहकारिता एवं बैंक की व्यवस्था, बाजार है, बाजार के बारे में बताया गया है। उसके बाद हस्तक्षेप के बारे में प्रकार है, स्थानीय बाजार की रूपरेखा है, पशुधन उत्पाद तथा प्रबंध, यानी कि इस इस टॉपिक से आपको 4 या 5 नंबर अवश्य पूछे जाएंगे। तो चलिए आज क्लास स्टार्ट करते हैं भारतीय कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में उनकी भूमिका के बारे में। तो चलिए देख लेते हैं ग्रामीण अर्थव्यवस्था में कृषि की भूमिका क्या है। तो देखिए यहाँ पर ग्रामीण अर्थव्यवस्था में कृषि की भूमिका क्या है, तो कृषि के क्षेत्र में भारतीय अर्थव्यवस्था का आधारभूत स्तंभ है। कृषि का जो क्षेत्र होता है वो भारत की अर्थव्यवस्था का आधार है। यह क्षेत्र न केवल भारत की जीडीपी में लगभग 15%, यानी कि यहाँ पर 15% योगदान करता है, बल्कि भारत के लगभग आधी जनसंख्या रोजगार के कृषि क्षेत्र पर निर्भर है।
इसके बाद देखिए, यह क्षेत्र द्वितीयक क्षेत्र उद्योगों के लिए प्राथमिक उत्पाद भी उपलब्ध करवाता है। अब इसके बारे में बात करेंगे, जैसे कि देखिए आज का हमारा टॉपिक है आजीविका मिशन के, जो कि तीस नंबर का पूछा जाता है। क्लास स्टार्ट हो चुका है बच्चों, यह लेक्चर वन है, है ना। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए अब देखते हैं कि आजीविका अर्थव्यवस्था कृषि की क्या-क्या भूमिका है। तो देखिए यहाँ पर क्या-क्या भूमिका है। राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत क्या है, पहला टॉपिक हो गया। दूसरा टॉपिक है हमारा उद्योगों को कच्चे माल की उपलब्धता। तीसरा है हमारा अन्न का साधन। चौथा है पशुओं के लिए चारा और पांचवा है सेवा क्षेत्र की आय का साधन। तो यहाँ से आपका कैसा प्रश्न बनेगा, देखिए भारत की कृषि की मुख्य विशेषता क्या शामिल नहीं किया गया है। तो आपको याद रखना होगा कि क्या-क्या शामिल किया गया है और क्या-क्या शामिल नहीं किया गया है। तो आपको याद करते चलिएगा कि पहला क्या है, राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत है। पहला है भारत की मुख्य विशेषताएं क्या है, भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता है कि राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत क्या है। तो इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो पहले आपको ये आपको तैयारी करवा लेता हूँ। चलिए याद करते चलिएगा कि दूसरा टॉपिक है हमारा उद्योगों को कच्चे माल की उपलब्धता करवाना। पहला क्या था, राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत। दूसरा है उद्योगों को कच्चे माल की उपलब्धता कराना। इसके बाद देखेंगे कि तीसरा क्या है, अन्न का साधन। अन्न का साधन, ठीक। आपको डिटेल कराऊंगा इसका क्या-क्या होता है, ये आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में किस प्रकार पूछा जा सकता है ये मैं बता रहा हूँ। तीसरा है अन्न का साधन। चौथा क्या बोला था मैं, पशुओं के लिए चारा, और पांचवा है सेवा क्षेत्र का आय का साधन। छठवां भाग है हमारे विदेशी व्यापार में महत्व, जो कि इम्पोर्टेंट है, ये मैं आपको अभी कराने वाला हूँ, लेकिन ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में किस प्रकार पूछा जाता है ये मैं बता रहा था। तो यहाँ पर क्या पूछा जा सकता है कि भारतीय कृषि की क्या-क्या विशेषताएं शामिल है और क्या-क्या शामिल नहीं है, तो आपको ये पॉइंट आपको याद रखना होगा। चलिए अब देखते हैं इसके बारे में कि आजीविका यानी कि अर्थव्यवस्था में कृषि की क्या भूमिका है। तो चलिए देख लेते हैं क्या भूमिका है। तो राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत, सबसे पहले पॉइंट वन है हमारा राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत, जो कि 1950 से इक्यावन के बीच में कृषि क्षेत्र के राष्ट्रीय आय में बावन प्रतिशत योगदान करता था। कितने प्रतिशत योगदान करता था? बावन प्रतिशत। निश्चित रूप से देश की अर्थव्यवस्था में कृषि पर निर्भर स्पष्ट करता है। याद करते चलिएगा, थ्योरी क्लास है, यहीं से आपको प्रश्न मिलेंगे, यहीं से आपको प्रश्न मिलेंगे। इसका थ्योरी क्लास है, है ना। इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मैं कराने वाला हूँ और इसका पीडीएफ व्हाट्सअप व्हाट्सअप में डाल दूंगा और टेलीग्राम में मिल जाएगा, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, कोई कोई घबराने की बात नहीं है। इसका पीडीएफ मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा व्हाट्सअप पर। व्हाट्सअप जो है ना उसका डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे दिया गया है और टेलीग्राम का भी आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब अर्थव्यवस्था की भूमिका में क्या भूमिका है, तो पहला हम देख रहे हैं राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत।
तो यहाँ पर औद्योगिक और सेवा के क्षेत्र में क्रम से विकास फलस्वरूप वर्तमान में घटकर पंद्रह प्रतिशत के रूप में पहुँच गई है। देखिए अब प्रश्न कैसे बन सकता है, राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत क्या क्या है? तो देखिए 1950 से यहाँ पर देखिए एक बार फिर से, है ना, यहाँ पर 1950-51 में कृषि क्षेत्र में राष्ट्रीय आय का कितना प्रतिशत योगदान करता है? बावन प्रतिशत योगदान करता है। क्लास कंटिन्यू करती चलिएगा और साथ में याद करते चलिएगा, नोट्स बनाते चलिएगा, कॉपी पेन साथ में रख लीजिएगा, है ना। जो जो टॉपिक मैं बता रहा हूँ उसको इम्पोर्टेंट करके नोट में लिख लीजिएगा। निश्चित रूप से देश की अर्थव्यवस्था में कृषि पर निर्भर स्पष्ट करता है। देखिए यहाँ पर जो अर्थव्यवस्था है भारतीय आजीविका का, वो कृषि पर निर्भर करता है। और यहाँ पर देखिए सेवा क्षेत्र में क्रमशः विकास के फलस्वरूप वर्तमान में यह घटकर कितना हो गया है? पंद्रह प्रतिशत तक पहुँच गया है। कितना पहुँच गया है? पंद्रह प्रतिशत तक पहुँच गया है। पंद्रह प्रतिशत तक पहुँच गया है। जबकि उन्नीस सौ पचास इक्यावन के बीच में कृषि क्षेत्र का राष्ट्रीय आय कितना था? बावन प्रतिशत। चलिए यह तो हो गया राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत। दूसरा टॉपिक क्या था? उद्योगों को कच्चे माल की उपलब्धता कराना, है ना। देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूँ, यहाँ ये आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट लेकर भी चल सकते हैं। देखिए यहाँ पर राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत तो मैं पढ़ा लिया अभी, यहाँ से आपको प्रश्न बनते हैं। उसके बाद उद्योगों को कच्चे माल की उपलब्धता ये देखने वाले हैं, ये आपको टॉपिक है, ये पूरा ये टॉपिक दिया गया है। चलिए अब देखें उद्योगों कच्चे माल की उपलब्धता कराना, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपको प्रश्न भी बन सके, कैसा प्रश्न बनेगा आपको मैं बताऊंगा। तो चलिए क्लास ज्वाइन करते ही जाइएगा, है ना। देखिए उद्योगों को कच्चे उद्योगों को कच्चे माल की उपलब्धता कराना। अब देखिए यहाँ पर भारत में प्रमुख उद्योग प्रमुख उद्योग भी कृषि प्रधान देश है। देखिए यहाँ पर भारत में प्रमुख उद्योग क्या है? एक कृषि प्रधान देश है। जैसे कि सूती उद्योग हो गया है, पटसन उद्योग हो गया है, चीनी वनस्पति उद्योग आदि प्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर करते हैं। इंपॉर्टेंट क्लास है, थ्योरी क्लास है, और कैसे प्रश्न बनेगा आपको मैं यही बताऊंगा। इसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, है ना, लास्ट में आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा और इसका पीडीएफ आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा। चलिए इसके बाद कहाँ कहाँ थे हम लोग? कृषि पर निर्भर करते थे, जैसे कि हथकरघा हो गया, बुनाई के लिए हो गया, तेल निकालना हो गया, ये आदि भी कच्चा माल के कृषि प्राप्त होता है। यह उद्योग कच्चे माल की उपलब्धता कराता है, यह उद्योग कच्चे माल की उपलब्धता कराता है। अब देखेंगे कि तीसरा पॉइंट क्या है। ये हमारा तीसरा पॉइंट है और ये दूसरा पॉइंट है, ये हमारा दूसरा पॉइंट है, ये वाला।
चलिए अब देखते हैं इसके बाद अन्न का साधन। अन्न का साधन, अन्न का साधन देखेंगे जो कि विश्व की दूसरी और सबसे बड़ी जनसंख्या में निवास करती है। विश्व में सबसे बड़ी जनसंख्या में है भारत की विश्व में, और दूसरी है। तो सबसे पहला क्या है आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। साथ ही यह एक अरब जनसंख्या, एक अरब से अधिक जनसंख्या खाद्यान्न को उपलब्धता कराता है, जो कि कृषि योगदान में है। देखिए, और कृषि भारत की लगभग चौंसठ प्रतिशत जनसंख्या का मुख्य व्यवसाय कृषि है। अब यहाँ पर बताया गया है कि अन्न का साधन है, लेकिन दूसरी बात, कृषि भारत की लगभग चौंसठ प्रतिशत जनसंख्या का मुख्य व्यवसाय कृषि है। वस्तु के उत्पादन की मात्रा के लिए उपयोगी अन्न का साधन है। अब ऑनलाइन क्लासेस हमारे YouTube channel पर शाम पाँच बजे और शाम आठ बजे ADEO की क्लास रहेगा, और दोपहर बारह बजे छात्रावास अधीक्षक या पटवारी या अमीन अटवारी की है, है ना। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं इसके बाद पशुओं के लिए चारा, ये कौन सा चौथा पॉइंट है। पशुओं के लिए चारा देखेंगे, चौथा पॉइंट है, ये चौथा पॉइंट है, फोर पॉइंट, पशुओं के लिए चारा। यहाँ से आपके प्रश्न बनेंगे, कैसे प्रश्न बनेंगे देखते जाइएगा। देखिए पशुओं के लिए चारा है, भारत में पशुओं की संख्या विश्व में सबसे अधिक है, सर्वाधिक अधिक है, ये सबसे अधिक है नहीं सर्वाधिक है। वहाँ पर क्या आएगा, सर्वाधिक, सर्वाधिक है, है ना, सर्वाधिक है। चलिए पशुओं के लिए चारा हो गया, तो पशुओं के लिए चारा क्या, भारत में पशुओं की संख्या विश्व में सर्वाधिक है। उन्हें चारा कृषि के उत्पादों से ही प्राप्त होता है। चारा कहाँ से प्राप्त होता है, कृषि के उत्पाद से ही प्राप्त होता है। देश में कुल पशुधन की आबादी कितना है, देश में कुल पशुधन की आबादी कितना है, देश में पशुधन की आबादी 535.78 मिलियन है। कितना है, यह प्रश्न आपको, यह प्रश्न आपसे बनेगा। देखिए कंटिन्यू क्लास करते जाइए। पशुओं के लिए चारा देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि भारत में कुल पशुधन की आबादी कितना है, 535.78 मिलियन, यानी कि देश में कुल पशुधन की आबादी 535.78 मिलियन है। इसके बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा गया है कि कृषि को भारत में सर्वाधिक प्राथमिक देना की आवश्यकता है। आज भी कृषि देश का सबसे बड़ा उद्योग है। आज भी मतलब पंडित जवाहरलाल नेहरू का कहना है कि आज भी कृषि देश का सबसे बड़ा उद्योग है, यानी कि मतलब पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा कहा गया है।
यह भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का स्थान महत्वपूर्ण स्थान है। मतलब यहाँ पर भारत की जो अर्थव्यवस्था है, भारत की अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। और कृषि हमारे देश की जीविकोपार्जन का साधन नहीं नहीं अपितु अपितु देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। मतलब कहने का तात्पर्य है कि देश की जो जीविका जीवन यापन होता है वो कृषि पर अधिक निर्भर करता है, यानी कि साठ से अस्सी परसेंट कृषि पर निर्भर है। देश के उद्योग का व्यापार तथा अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्र में सफलता कृषि पर ही निर्भर करती है। यानी कि देखिए, भारत देश में जो उद्योग व्यापार है, अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्र में जो सफलता मिली है वो कृषि से ही मिली है। और कृषि क्या है, भारत भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत क्या है, कृषि प्रधान देश है। चलिए इसके बाद देखेंगे आजीविका के अर्थ में कृषि की क्या भूमिका है। ये सबसे इम्पोर्टेंट सबसे इम्पोर्टेंट नोट्स है ये वाला, याद रखते चलिएगा, सबसे इम्पोर्टेंट नोट्स है। यहीं से आपके प्रश्न बनेंगे, दो या तीन नंबर यहीं से आपके पूछे जाएंगे। कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे देखे जाएगा। देखिए यहाँ पर चलिए, आजीविका अर्थव्यवस्था में कृषि की क्या भूमिका है, आजीविका की अर्थव्यवस्था कृषि की क्या भूमिका है, विदेशी व्यापार में महत्व, सबसे इम्पोर्टेंट क्लास है और सबसे इम्पोर्टेंट नोट्स है ये वाला। देखिए क्या महत्व है विदेशी व्यापार में, देखेंगे कि अर्थव्यवस्था में कृषि की क्या भूमिका है। तो चलिए देखिए, विदेशी व्यापार में महत्व है कि भारत से निर्यात होने वाली वस्तु में अधिकांश वस्तु क्या है, कृषिजन्य है। अधिकांश वस्तु कृषिजन्य है। तो क्या क्या कृषिजन्य है चलिए देखते हैं। मसाला, लाख, जूट, चाय, काजू। ये जूट नहीं है, जूट है, है ना, ऐसे लिखा जाता है जूट को ऐसा, हाँ ये जूट है। तो मसाला हो गया, लाख हो गया, जूट हो गया, चाय हो गया, ये जूट है, है ना, चाय हो गया, काजू एवं कपड़ा आदि भी वस्तुएं भारत में निर्यात करता है। देश का लगभग निर्यात प्रत्यक्ष कृषि रूप से सोलह प्रतिशत, कितना, सोलह प्रतिशत, और अप्रत्यक्ष रूप से पच्चीस प्रतिशत वस्तुएं प्राप्त होती है। अप्रत्यक्ष रूप से पच्चीस है, जबकि प्रत्यक्ष रूप से कृषि में लगभग निर्यात कितना है, सोलह प्रतिशत। सोलह प्रतिशत प्रत्यक्ष रूप से और अप्रत्यक्ष रूप से पच्चीस प्रतिशत, यानी कि दोनों को मिलाकर यानी कि कुल टोटल कितना है, चालीस प्रतिशत। कुल टोटल है यहाँ पर चालीस परसेंट। यानी कि यहाँ पर देखिए कुल निर्यात में कृषि का योगदान प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से चालीस प्रतिशत योगदान विदेशी व्यापार में महत्व है।
और यहाँ देखिए ADEO का क्लास स्टार्ट हो चुका है हमारा 24 मई से। तैयारी करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में जाके दे दिए गए, आप जाके देख सकते हैं। इसके बाद फसल के बारे में देखेंगे कि क्या-क्या फसल है। यहाँ से आपके प्रश्न बनेंगे, जैसे फसलों के प्रकार है तो क्या-क्या फसल के प्रकार है। खरीफ फसल हो गया है, रबी फसल हो गया है, जायद फसलें हो गया है, बागवानी फसलें हो गया है, नकदी फसलें हो गए। यहाँ से आपके प्रश्न बनेंगे। चलिए आज के लिए बस इतना ही। यह क्लास पार्ट वन था। पार्ट टू वीडियो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दे दिया जाएगा, जो कि कल शाम पाँच बजे आपका आपके चैनल पर वीडियो में अपलोड कर दिया जाएगा। जय हिंद दोस्तों।